Hello guys, I welcome you in this video. तो आज हम बड़ी प्यारी और इम्पोर्टेंट स्टोरी पढ़ने के लिए जा रहे हैं। इस स्टोरी का नाम है Singing Grasses and Tarzan Vines. तो इस स्टोरी में होता क्या है, वो कौन-कौन से एडवेंचर हैं जिनका हमें जानना चाहिए, उन सभी को हम इस स्टोरी में जानेंगे। और साथ ही प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, जिससे सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल जाएं और इन सभी चैप्टर्स के क्वेश्चन आंसर्स भी आपको टाइम पर मिलते रहें। तो यहाँ पर ये जो स्टोरी है इसके बारे में मैं आपको बोलना चाहूँगा कि आप हम एक ऐसी कहानी को पढ़ेंगे जिसको आशा नेहमियास ने लिखा है और ये लिया गया है mystery of the secret hair oil formula से। तो चलिए इस स्टोरी को शुरू करते हैं बिना किसी टाइम वेस्टिंग के। More than a year ago, ago means बहुत वक्त पहले की बात है, एक साल पहले, मालूपाती। अब बच्चों पाती किसको बोलते हैं? ग्रैंड मदर को तमिल लैंग्वेज में। तो जो मालूपाती यहाँ पर हैं उन्होंने एक सीक्रेट फार्मूला डिस्कवर किया for making hair oil that could make hair grow even on bald heads. एक ऐसा तेल उन्होंने बनाया जो किसी गंजे सर पर भी बाल उगा सकता था। She made some changes to the formula. उन्होंने फार्मूला में कुछ चेंज किए and came up with the most wonderful and amazing hair oil, और एक बहुत आश्चर्यजनक, अद्भुत, अकल्पनीय हेयर ऑयल बना डाला, which Pati named Wonder Go supersonic hair tonic, जिसको पाती ने, ग्रैंड मदर ने नाम दिया Wonder Go supersonic hair tonic. Now she is invited to present her formula at the wonder at the world herbolo herbolo herbologist conference being held at the Mona Baba Herbal Research Laboratory in Mohana Sharanpur, Mohana Sharampur. अब बच्चों यहाँ पर क्या है कि जब उन्होंने इतना प्यारा हेयर ऑयल बना लिया तो उनको बुलाया गया अपना फॉर्मूले को प्रेजेंट करने के लिए। जो दुनिया के हर्बोलॉजिस्ट थे उस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने उनको बुलाया। ये हुई थी Mona Baba herbal research laboratory में। ये लेबोरेटरी कहाँ पर स्थित है? मोहना शरमपुर में। अब हमेशा की तरह undertaking a trip to this place is not easy. अब यहाँ तक पहुँचना बिल्कुल भी आसान नहीं था। One has to travel to the Kashmakash river. अब जो भी कोई यहाँ जाता था तो उसको कश्मकश रिवर से होकर गुजरना पड़ता था। Cross its dark churning waters, उसका वो काला सा पानी, गहरा पानी क्रॉस करना होता था। Travel, travel past the dangerous Vanko Jimoji, ये तो इंग्लिश में इसकी प्रोनाउंसिएशन है, लेकिन अगर हम इसकी तमिल में प्रोनाउंसिएशन करते हैं तो इसको हम बोलेंगे बैंकोली मोली। तो बैंकोली मोली फॉरेस्ट को भी क्रॉस करना पड़ता था। और क-, किसकी हेल्प से? On a wild pony. Pony कहते हैं बच्चों घोड़ी को, जो घोड़ी होती है उसकी पीठ पर सवार होकर के इसको क्रॉस करना होता था before reaching Maunashrampur. What worries Pati is the three people. अब जो पाती के लिए चिंता का विषय था वो ये था कि तीन पीपल और थे जो इंसिस्ट कर रहे थे on joining her to this trip, उनको इस ट्रिप पर ज्वाइन करने की। Pati's twelve year old granddaughter, Pati की बारह साल की पोती जिसका नाम लैला था, हर टेन ईयर ओल्ड ग्रैंडसन, उनका दस साल का पोता जो और जो था जो कि लैला का भाई भी था और उसका नाम था विक्रम, या उसको हम बिक्स भी यहाँ पर कह सकते हैं। And her eighteen years old pink haired assistant, और अट्ठारह साल की उनकी एक गुलाबी बालों वाली असिस्टेंट भी थी जिसका नाम था दामोदरन या दामू। ये सारे लोग, तीनों लोग उस उनके साथ जाने को जिद कर रहे थे। खैर, मीनवाइल डॉक्टर नंदिनी कुमार, अब एक डॉक्टर नंदिनी कुमार भी हैं यहाँ पर, another character who works at the Mona Baba herbal research laboratory, जो मोना बाबा हर्बल रिसर्च लेबोरेटरी के लिए काम करती हैं। तो वो क्या करती हैं डॉक्टर नंदिनी कुमार, एम्प्लॉय करती है एक चोर को जिसका नाम खबरदार होता है, to steal the formula before Pati can present it at the conference. कि जो पाती का फॉर्मूला है तुम उसको चुरा लो इससे पहले कि वो कॉन्फ्रेंस में उसको प्रस्तुत करे। Khabardar passes off as a ferryman, अब खबरदार एक बिल्कुल परियों के जैसे वहाँ पर पहुँच जाता है, and tries to drown Pati and the children in the middle of the Kashmakash river. और वो क्या कोशिश करता है चोर कि जो पाती और उनके साथी होते हैं बच्चे, उनको नदी के बीच में ही जो कश्मकश रिवर है उसमें डुबोने की कोशिश करता है। एंड बाद में ही लीव्स देम टू फेट, उनको भाग्य के सहारे छोड़ देता है। And runs away in the motor boat with his friend, और अपने दोस्तों के साथ मोटर बोट से उस नदी से बाहर आ जाता है। अब ये जो एक्सपर्ट एक्सर्ट्स है फोकस करता है वाइल्ड एडवेंचर पर पाती, लैला, विक्स एंड दामू के हैव इन द जो उन्होंने बैंकोली मोली जंगल में की है। अब बच्चों ये हमने एक थीम जानी इस चैप्टर की कि इसका प्लॉट क्या है और अब यहाँ से आगे ये स्टोरी कंटिन्यू होगी, ठीक है। अब यहाँ पर हमें ये भी पता चलेगा इस स्टोरी में the title जो है इस स्टोरी का Singing Grasses and Tarzan Vines, वो रेफर करता है Singing Grasses को जो जंगल में थी, which can make a person dizzy, जो किसी को भी मदहोश कर सकती थी अपने सॉन्ग से, एंड the Tarzan wines, और उन टार्जन की जो वाइन्स थी, बेल थी, which can wrap themselves round one's waist, जो खुद ही किसी को भी कमर से, किसी की भी कमर से जाकर लिपट जाती थी, and swing the person around, और उस इंसान को चारों ओर झूला झुलाती थी। ये बड़ा ही मैग्निफिसेंट एक चमत्कारिक जंगल था। आगे बात आती है <clears throat> the Bankolimoli forest was full of the most amazing sight. बड़े सुंदर दृश्यों से ये जंगल भरा हुआ था। Once Pati and the children had mastered the art of staying on the wild ponies, और जब बच्चे और पाती जो जंगली घोड़ियाँ होती हैं उनके पीठ पर सवार होना अच्छे से सीख गए, so they were able to admire the colourful mushroom. तो उसके बाद जब उन्होंने आगे यात्राएँ की तो वो अब एडमायर कर सकते थे कलरफुल मशरूम्स को जो वहाँ पर जनरली दिखाई देते थे, as large as garden umbrellas, और वो इतने बड़े दिखते थे जितना किसी बागीचे में अम्ब्रेलाज होती हैं रंग बिरंगी। The flower which looked like trans translucent, और फ्लावर इतने ट्रांसल्यूसेंट दिखते थे, मीन्स के जैसे उनमें से आर पार देखा जा सकता हो, सूरज की रोशनी भी उनमें से पार जा सकती हो, बलून्स के जैसे वो लगते थे। एंड the bushes, और जो झाड़ियाँ थी डबलिंग ओवर, वो ऐसे लगती थी जैसे वो आगे को चलकर आ रही हों, आगे को झुकी हुई हों, with the weight of juicy berries, क्योंकि उन पर बड़े जूसी जो बेरीज होती हैं, जैसे बेर वगैरह होते हैं, प्लम्स होते हैं, उनके वजन से वो आगे झुक गई हों। In the shade of purple, blue and red, और वो बेरीज किन किन कलर की होती थी, पर्पल, ब्लू और रेड कलर की। स्टेइंग ऑन the ponies, घोड़े ऊपर बैठे हुए, विद their entire luggage, साथ ही उनका सारा लगेज भी उनके साथ होता था। स्टेप्ड ऑन their backs, उनके पीठ पर वो बंधा होता था। Was not an easy job, अब ये भी कोई आसान काम नहीं था। विदाउट रेन्स एंड सैडल, बिना काठी के और जो घोड़े को चलाने की रस्सी होती है उसके। And the children seemed in danger of sliding off with every bumpy step, और हर बम्पी स्टेप पर बच्चों के गिरने का डर भी होता था उन वाइल्ड पॉनीज से। सो, अब यहाँ पर बात आती है, you are a genius Pati, तुम पाती तुम जीनियस हो। Your idea of making a concentrated version of Wonder Go supersonic hair tonic to apply to the ponies, के जो तुम्हारा आइडिया था कि वंडर सुपरसोनिक हेयर टॉनिक को पॉनीज पर अप्लाई करने का, वो ब्रिलियंट था, क्योंकि जो इनका मेंस है वॉज एब्सोल्युटली ब्रिलियंट, वो बहुत ही अच्छा है। Damu wished he had thought of idea himself, Damu अब मन में सोचता है कि ये आइडिया तो उसे आना चाहिए था क्योंकि वो असिस्टेंट है। Now that the manes are well oiled, अब जो मेंस थी, मेंस कहते हैं बट बच्चों जो घोड़े की गर्दन के ऊपर बाल होते हैं ना पीछे उस पर, तो अब उस पर अच्छे से तेल लगा हुआ था, वो इसलिए जिससे कि वो पानी में ना भीग जाएं। They won't break at the slightest tug, they would be disasters wouldn't it. अब सो, चलिए फ्रेंड्स सेकंड पार्ट स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ से ये शुरू होता है, yes if you loosen your grip on their manes just because chunks of it break off in your hands, you could end up with flat on your nose in a bed of poison ivy or get thrown upon a tree right next to a hive of behemoth bees that could sting you to death. तब पाती बोलती हैं, मीन्स ग्रैंड मदर बोलती हैं कि हाँ, यदि तुमने अपनी ग्रिप जो पौनी की मेन है, मीन्स उसके गर्दन के ऊपर के बाल हैं, उन पर से ढीली की तो तुम गिर जाओगे और अपने आप को पाओगे कि एक जहरीली आईबी की जो बेल होती है उस पर, या तुम फेंक दिए जाओगे जो तुम्हारे साथ में ही पेड़ हैं उन पर, जहाँ पर बेहमौत जो बीज हैं उनका छत्ता लगा हुआ है और वो तुम्हें काट लेंगी, जिनकी वजह से तुम्हारी डेथ भी हो सकती है। तो अपनी ग्रिप को जो पौनी की मेन है उस पर अच्छे से जकड़ कर रखो। This forest is a dangerous place, ये जो जंगल है बड़ा ही खतरनाक है। पाती वार्न्ड डैम, पाती ने उनको चेतावनी देते हुए कहा। I made a concentrated version of Wonder Go so that I could carry it in one tiny bottle small enough to be tucked into the purse at my waist. अब वो आगे बताती हैं कि मैं पूरी तरह कंसंट्रेटेड थी वंडर गो जो मेरा प्रोजेक्ट था उस पर, तो मैंने उस ऑयल को एक छोटी बॉटल में करके अपने पास रख लिया था जो काफ़ी पर्याप्त मात्रा में मेरे पास है और मेरे पर्स में मेरी कमर से बंधा हुआ है। It's extremely concentrated, that's why it looks like dark chocolate, और इसीलिए डार्क चॉकलेट के जैसा है। I had to use just a few drops on each pony, मैं हर पॉनी पर इसको थोड़ा सा यूज़ करती हूँ। Look the bottle is still almost full, और देखो बॉटल अभी भी पूरी तरह भरी हुई है। इफ़ यू आस्क मी, यदि तुम मुझसे पूछते हो, this concentrated version makes hair grow at a real supersonic speed, तो विक्स इंसिस्टेड, विक्स ने कहा I think my pony's mane is longer already, कि जो मेरी पॉनी है उसके जो गर्दन के बाल हैं वो पहले से ज़्यादा लेंथी हो चुके हैं जब से हमने स्टार्ट किया था। आप यहाँ इमेज में देख सकते हो, इन सभी ने अपनी जो पॉनी है उसकी मेन को पकड़ा हुआ है। आगे वो कहते हैं कि I could barely cling on and now look ugh, he broke off as his pony suddenly bucked, pawed the air with its front legs, kicked up its hind legs like a donkey and settled down with a thump that made Wick's teeth rattle. अब जो विक्रम है, जो विक्स है, उसकी पौनी ने क्या किया, अचानक से वो हवा में बहुत तेज़ी से उछली, अपनी अगली टांगों को पहले उछाला, फिर एक डंकी की तरह से पिछले अपनी टांगों से दुलत्ती लगाई, और इस वजह से जो विक्स के टीथ थे वो आपस में कड़कड़ाए भी, मीन्स वो कपकपाने सा लगा।
Hang on tight Bix, don't worry children, it's not much longer to Monsrampur. अब दादी ने कहा, मीन्स ग्रैंड मदर ने कहा कि टाइटली पकड़ो विक्स और चिंता मत करो, हम जल्दी ही मौनसरमपुर पहुँच जाएँगे। पाती ने चारों ओर देखा। This bit of the forest was familiar to her, और उनको ऐसा लगा, उनको इस जंगल में कुछ ऐसा लगा जिसको वो पहले से जानती थी। After we get through this clump of tree we come to the most dangerous bit of our journey journey. और वो कहती हैं कि जब हम यहाँ से थोड़ा आगे चले जाएँगे तो हम अपनी जर्नी के सबसे ख़तरनाक स्टेज में प्रवेश कर जाएँगे। We have the singing grasses, आगे हमें Singing Grasses मिलेंगी। To the right of us, हमारे साथ ही वो चलेंगी। एंड the porcupine cacti, और जो कैक्टस के जैसे कांटे होते हैं जिनको पॉर्क्यूपाइन यहाँ पर कहा गया है, to the left of us, वो हमारे बाईं ओर चलेंगे। The singing grasses are less dangerous, वो कहती हैं कि जो Singing Grasses हैं वो कम खतरनाक हैं, because you can drown their humming by either speaking or singing loudly, क्योंकि आप बच सकते हो उन Singing Grasses के हमिंग से बात करके या कुछ तेजी ऊँची आवाज़ में गाकर। I have always found it best to recite something that will keep you alert. मुझे हमेशा से ही अच्छा लगा है कि जब आप Singing Grasses से होते हुए जाते हो तो आप कुछ रिसाइट करते रहें, लाइक the multiplication table, जैसे कि आप टेबल रिसाइट कर रहे हैं। That way we don't wait a minute, और वो कहते कहते रुक जाती हैं और कहती हैं एक minute. Pati stopped talking and listen, Pati रुक जाती हैं और कुछ सुनने की कोशिश करती हैं। They could hear a low growling sound, और उनको हल्की सी गुर्राने की आवाज़ आती है। I am quite sure there are no wild animal here, what could that sound be. और वो कहती हैं कि मैं पूरी तरह श्योर हूँ कि यहाँ पर कोई जंगली जानवर तो नहीं है, लेकिन तब वो क्या हो सकता है, ये आवाज़ किसकी हो सकती है। ओ my gosh, पाती कहती हैं ओ my God के it's look it's those two jelly bellies, अरे यह, यह तो वही जेली बेली हैं, means those two table tummy, एक दो मोटे पेट वाले वही लोग हैं, those wicked man, वही दुष्ट लोग हैं, who tried to sink us, जिन्होंने हमें डुबाने की कोशिश की थी। That boatman called खबरदार, वो जो बोटमैन था जिसका नाम खबरदार है, and the man in the motor boat, और जो आदमी मोटर बोट में थे, लैला ने आगे बात को कंटिन्यू करते हुए कहा। Pati and the children were peering through the snake shaped creepers that drop down from the trees like a curtain across their path. और जो यहाँ पर पाती और बच्चे थे वो पीछे से झांक रहे थे स्नेक के जैसे लटकी हुई क्रीपर के पीछे से जो पेड़ से नीचे लटक रही थी, और उनको देखकर ऐसा लगता था मानो ये उनके रास्ते में एक पर्दा हो, बहुत ही सुंदर। मीन्स अब उनको वहाँ पर जिन्होंने उन्हें डुबोने की कोशिश की थी, खबरदार और उसके साथ ही दिखाई दे गए थे इस जंगल में।
आगे बात आती है, yes it was Khabardar the and the man in the motor boat, they lay on the long grass, वो लंबी घास पर लेटे हुए थे और गहरी नींद में थे। Their mouths wide open as they snored, उनके मुंह खुले हुए थे जैसे वो खर्राटे ले रहे हों। How had these wicked villains got here, ये दुष्ट गुंडे यहाँ कैसे आए। पाती वंडर्ड, पाती को आश्चर्य हो रहा था। फीलिंग हर आईलिड्स ड्रूपिंग, और पाती की जो पलकें थी वो भी भारी हो रही थी। She yawned, वो जम्भाई लेने लगी। Beginning to feel rather drowsy, और उन्हें अब थोड़ा सा स्लीपी महसूस होने लगा था। तब उन्होंने क्या किया, she look herself awake sternly, उन्होंने एकदम से अपने आप को जगाने की कोशिश की। This sleepiness was just the effect of the dreaded singing grasses of the Bankoli Molly. अब ये जो सिम स्लीपिंग इफेक्ट उनके ऊपर आ रहा था ये Singing Grasses की वजह से था जो वेंकोली मोली फॉरेस्ट में होता ही है। The two villains had probably made the mistake of riding through the grasses, और उनमें से जो दो विलेन थे उन्होंने ज़रूर ग्रासेस के बीच से राइड करने की कोशिश की होगी। एंड फेल्ट स्लीपी, और वो सो गए। And been thrown off their ponies, और फिर उनको पॉनीज ने के द्वारा उनकी फेंक दिया गया होगा right into the middle of the singing grasses, singing grasses के बीच में। That's why they were still fast asleep, और यही वजह है कि ये इतनी गहरी नींद में सो रहे हैं। Seven ones are seven, seven twos are fourteen, Damu shouted loudly. Damu ने तेज़ी से ये पहाड़ा पढ़ना शुरू कर दिया। When he realised, और जब उसे रियलाइज़ हुआ that Pati was sleeping, feeling sleepy, कि जो पाती हैं वो भी स्लीपिंग फील कर रही हैं। Don't let the singing grasses get to you Pati, तब उन्होंने कहा कि Singing Grasses को अपने ऊपर हावी मत होने दो Pati। Come on Bix and Laila, Bix and Laila ने भी कहा, आग्रह किया, स्टार्टेड स्पीकिंग और सिंगिंग लाउडली, और उन्होंने भी तेज़ी से बोलना और गाना शुरू कर दिया। Wicks who could never remember his multiplication tables, और जो विक्स विक्रम दस साल का पोता था जिसको कभी अपने मल्टीप्लिकेशन टेबल्स याद ही नहीं रहते थे, burst into a horribly tuneless baa baa black sheep, वो भी एकदम से फट पड़ा लगभग और बा बा ब्लैक शीप जो पोएम है उसको गाने लगा। विथ सच अनएक्सपेक्टेड लाउडनेस, अब इस तरह की अनएक्सपेक्टेड लाउडनेस के साथ his pony was startled startled into shooting off as a fast trot. अब उनकी जो पौनी थी वो भी अचानक से चौंक गई इतनी तेज़ आवाज़ों को सुनकर और तेज़ी से चलने लगी। This distracted Pati in the middle of her eight eights are. अब इस वजह से पाती थोड़ा डिस्ट्रैक्ट हुई, उनकी नींद कुछ भागी और वो बो, बोलने लगी एट एट्स आर के आठ, एट एट जा कितने होते हैं, sixty four. So she didn't hear a whooshing sound, तो उनको जो एक व्हिम्सिकल साउंड आ रही थी उस ग्रासेस से वो आनी बंद हो गई। She didn't hear Laila and Damu yell, अब उनको ये भी आवाज़ नहीं आ रही थी जो लैला और दामू थे वो भी येल कर रहे थे, चिल्ला रहे थे। Watch out Pati, that looks like a Tarzan vine. तभी किसी ने कहा पाती देखो वो एक टार्जन वाइन है। Suddenly she felt herself being clasped, अचानक से उन्हें लगा कि जैसे उनकी कमर के चारों ओर कुछ आकर लिपट गया है। Lifted right off her pony, उनकी घोड़ी से उनको उठा लिया गया है। विश्ड थ्रू द एयर, हवा में उनको घुमाया गया। And finally released with a soft thud right on to something which felt as springy and spongy as a water bed. और बाद में धीरे से उनको पटक दिया गया बड़े प्यार से किसी बड़ी मुलायम और स्प्रिंग नुमा चीज़ पर जो बड़ी मुलायम गद्देदार थी, जैसे कि कोई पानी का बिस्तर होता है। मीन्स उनको कोई चोट नहीं लगी। When she scrambled up in a daze she realised she had been carried by the Tarzan vine. और जब उनको थोड़ा होश आया तो उनको ये महसूस हुआ कि उनको टार्जन वाइन के द्वारा ऐसा किया गया था। And thrown right on to the sleeping Khabardar, और उनको खबरदार जो कि सो रहा था उसके पास में पटक दिया था। लेकिन खबरदार, खबरदार वॉज जॉल्टेड अवेक, लेकिन अचानक से एक सडन मूवमेंट हुई और जो खबरदार था वो उठने लगा। सो
तो ये है, यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख भी सकते हैं। अब खबरदार धीरे धीरे उठने लगा था और जो ग्रैनी थी वो उसके पास में पड़ी हुई थी, जो ग्रैंड मदर थी। तो क्या होता है, ही श्रीक्ड, जब खबरदार ने देखा तो वो चिल्ला पड़ा। His face was turning white in terror, और उसका जो चेहरा था वो आतंक से सफ़ेद पड़ गया। और उसने कहा the old women, अरे ये बूढ़ी महिला, आई ड्रॉन्ड हर, मैंने तो इसको डुबो दिया था। She has returned as a ghost to haunt me, और शायद ये मुझे डराने के लिए एक भूत बनकर वापस आई है। और वो चिल्लाने लगता है help ghost. The man who had been driving the motor boat woke up and joined the yelling. और वो इंसान जो कि मोटर बोट को ड्राइव कर रहा था, खबरदार के साथ था वो भी, वो भी उसने जब देखा दादी को तो वो भी चिल्लाने लगा। And nine twos are eighteen, nine threes are twenty seven. Pati shouted, Pati चिल्लाने लगी इस टेबल को। The humming was so much louder right in the middle of the grasses, क्योंकि जो हमिंग थी Singing Grasses की वो बहुत ज़्यादा लाउडर थी, क्योंकि इस समय वो लोग घास के बीचों बीच थे। Then she had to yell at the top of her voice, और इसीलिए पाती को यानी ग्रैंड मदर को बहुत ऊंची आवाज़ में चिल्लाना पड़ रहा था टेबल को। E help, the ghostly witch is chanting mantras and spells at us. अब वो और ज़्यादा डर जाते हैं जो खबरदार और उसका साथी होता है, क्योंकि उनको लगता है कि जो दादी होती हैं वो कोई घोस्टली मंत्र जप रही थी जिस जो उनके ऊपर वो फूकना चाहती थी। वेयर is my bag, मेरा बैग कहाँ है? I have a gun, मेरे पास एक गन है।
The word gun stirred Pati to action, और गन का नाम सुनते ही पाती एक्शन में आ गई। She fumbled in the silk purse, अब उन्होंने तेज़ी से हाथ डाला अपने सिल्क के पर्स में जो कि उनके कमर में बंधा हुआ था। For the only weapon she had with her, और केवल उस वेपन के लिए जो उनके पास था, the bottle of concentrated Wonder Go supersonic hair tonic. और उनके पास कौन सा वेपन था? उनका वो सुपरसोनिक हेयर टॉनिक जो था जिसका नाम है Wonder Go. She remove the little cork, उन्होंने उस बॉटल का छोटा सा कॉर्क हटाया, stopper, and flung the thick liquid on to their faces, और उनके चेहरे पर जो वो लिक्विड था उस बॉटल में उसको उछाल दिया। एंड वो चिल्लाने लगे। The man screamed in surprise, हैरान हो गए, वो चिल्लाने लगे। Pati dashed off without stopping to look back at the two man, और पाती बिना देखे बहुत तेज़ी से वहाँ से वापस आने लग गई। और वो जो दो इंसान थे, trying to rub the chocolate coloured liquid off their faces, और दोनों इंसान उस चॉकलेट कलर के जो लिक्विड था उसको अपने चेहरों से साफ कर रहे थे। The children were waiting for her on the narrow path, बच्चे उनका इंतज़ार कर रहे थे, जो दादी के पोता पोती और उनका एक असिस्टेंट था, सबके सब लोग कहाँ पर कर रहे थे? Between the porcupine cacti and the singing grasses, इसके बीच में। Laila and Damu were tiredly chanting the multiplication, हालांकि वो काफ़ी थक गए थे लेकिन फिर भी मल्टीप्लिकेशन के टेबल्स को पढ़ रहे थे, रीड कर रहे थे, क्योंकि यही एकमात्र सहारा था जो उनको सोने से बचा सकता था। As loudly as their parched throats would allow, अब वो उतनी तेज़ी से जप रहे थे जितनी तेज़ी से वो चैंट कर सकते थे। खैर देखते हैं आगे क्या हुआ। While Bix was still singing Baa Baa Black Sheep, और जो बिक्स था वो भी अभी भी मीन्स विक्रम बा बा ब्लैक शीप को चैंट कर रहा था बड़े ही ट्यूनलेस मैनर में। And waiting with the children was a whole new set of problem to be sorted out. There were no ponies in sight, और एक नई प्रॉब्लम उनके सामने आ खड़ी हुई थी। वो क्या थी कि अब उनके पास पॉनीज नहीं थी, सवारी वो किस पर करते? The children had obviously been thrown off by the ponies, और जाहिर सी बात है कि बच्चों को पॉनीज ने अपने ऊपर से फेंक दिया होगा। And which had then run away, और बाद में जो भाग गई होंगी। They now sat crouched on the path with different bits of clothing wrapped around their heads and arms as protection, और उन्होंने अपने सर के ऊपर, हाथों पैरों पर अलग-अलग प्रकार के कपड़े लपेटे हुए थे, क्योंकि जिससे कि वो रास्ते में अपने आप को प्रोटेक्ट कर सके कैक्टी, जो पॉर्क्यूपाइन कैक्टी थी उनसे।
Paati felt a scorpion like sting on her arm as she reach the group. अब जैसे ही पाती अपने ग्रुप के पास पहुंचती है तो उनको लगता है कि कोई बिच्छू के जैसा उनको कोई डंक मार रहा है। Ouch, she winced in pain, वो चिल्लाती हैं पेन में, क्राई करती हैं। As she remove the thorn with the porcupine cacti had shot into her arm. और वो देखती हैं तो उनको पता चलता है कि जो पॉर्क्यूपाइन कैक्टी है वो उनके हाथ में कांटा उसका लग चुका है। उनको हैरानी होती है कि how they were going to get through this part of the forest without getting a thorn up their noses और even worse that through their eyes. अब वो सोचती हैं कि वो इस जो पॉर्क्यूपाइन कैक्टी से भरा हुआ रास्ता है इसको कैसे पार करेंगे, मीन्स ऐसा कैसे हो सकता है कि वो इस रास्ते से होकर जाएं और उनकी नाक में कांटे ना लगें, और इवन इससे भी बुरा कि उनकी आंखों में कांटे ना चुभें। How were they going to get to Monsharampur, वो मौनाश्रमपुर कैसे पहुंचेंगे विदाउट the ponies, क्योंकि अब उनके पास पॉनीज भी नहीं है। यदि पॉनी होती तो वो कांटों से थोड़ा ऊपर निकले हुए होते, लेकिन अभी तो वो बिल्कुल उनसे होकर ही जाना है और कांटे उनकी हाइट से भी बड़े थे। Paati refuse to walk through the singing grasses again, और पाती ने रिफ्यूज़ कर दिया था दोबारा से Singing Grasses से होकर के जाना। क्यों? क्योंकि we can't take the risk of going near them, क्योंकि उसने बच्चों को बताया दादी ने कि अब हम रिस्क नहीं ले सकते उन क्रिमिनल्स के पास से होकर के जाने का, क्योंकि we will have just to throw the porcupine cacti somehow, क्योंकि अब हमें यहीं से ही जाना होगा पॉर्क्यूपाइन कैक्टी से, क्योंकि उनके पास गन भी है। Damu shoulder was were aching, अब दामू का जो कंधा था वो दर्द करने लगा। He looked thin, वो थोड़ा कमज़ोर सा तो पतला सा तो दिखता था। And wiry but was, and wiry but was in fact extremely strong, वास्तव में वो मजबूत बहुत था। When he trained at his father's wrestling gym every morning, जब हर सुबह उसको उसके फादर के जिम में तैयार किया जाता था, he use 250 kilo sacks of rice instead of dumbbells, तो वो 250 किलो, 250 मीन्स 250 किलो के चावल के बोरों को उठाया करता था डम्बेल्स के मुकाबले। He so he had been given the heaviest bundle to carry, तो उसको सबसे ज़्यादा भारी वजन का बंडल कैरी करने के लिए दिया था। He eased the bag off his shoulder, उसने धीरे से आसानी से अपने कंधे से बैग उतारा। लेटिंग it drop, उसको गिर जाने दिया टू the ground, ज़मीन पर, विद अ क्लैंग, एक क्लैंग की आवाज़ के साथ। That sent the, अब इसकी वजह से क्या हुआ, जो पोमीग्रेनेट सीडर था, ginger grater and the spinach, spinach oil strainer था, spinning on the soft grass, वो सॉफ्ट ग्रास पर घूमने लग गया।
मीन्स स्ट्रेनर बच्चों एक ऐसी चीज़ होती है जो एक सॉलिड और लिक्विड को आपस में सेपरेट करता है। Pati picked up the spinach oil strainer, पाती ने उसको उठाया। She held it over her face, और अपने सर के मुंह के सामने लेकर आई और मुस्कुराई कि throw the steel mesh at the children, who would have throw thought we would be carrying mask helmets with us. अब वो उसके उनके मन में आइडिया आया और उन्होंने उनसे पूछा कि आप में से कौन बता सकता है कि हमारे साथ मास्क या हेलमेट्स हैं जो हमारे सर को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। Was her only comment as she started searching the bundle, और ये उनका कमेंट था कि उन्होंने बंडल्स को स्टार्ट करना, सर्च करना शुरू कर दिया। Hold that over your face like this this as we go through the cacti. अब वो कहती हैं कि इसको अपने सर के सामने कर लो, जो भी आपको मिल रहा है हेलमेट मास्क वगैरह सर के ऊपर रख लो, क्योंकि अब हम कैक्टी से होकर जाएंगे। और बिक्स the big strainer, और जो बिक्स था वो बड़े, जो बड़ा strainer, and here is a strainer for you, तुम्हारे लिए एक स्ट्रेनर है हमारे पास Laila, you can use this grater, तुम इसको अच्छे से यूज़ कर सकती हो। Damu I will manage with the cane basket over my head, और दामू मैं अपने ऊपर जो केन बास्केट है उसको रखूँगा अपने सर के ऊपर। And so swathed in layers of clothing और वियरिंग the pots. अब उन्होंने क्या किया, उन्होंने कपड़ों की लेयर्स बनाई, जो पॉट्स थे उनको उन्होंने पहन लिया, बास्केट्स को अपने सर पर रखा जैसे कि हेलमेट हो। Holding the strainer over their face, और स्ट्रेनर को अपने चेहरे के सामने ऊपर रखा। Mask and looking like character from some bronze age action thriller, और उनको देखकर ऐसा लगता था जैसे ब्रॉन्ज एज के एक्शन थ्रिलर कैरेक्टर्स हैं। Pati and the children got safely past the porcupine cacti, और इस तरह से बाय this way वो सेफली पॉर्क्यूपाइन कैक्टी से बाहर निकल जाते हैं। और यहाँ पर आपकी कहानी का, स्टोरी का भी एंड होता है, जितना एक्सट्रैक्ट यहाँ पर दिया हुआ था। सो होप गाइज कि ये स्टोरी आपको समझ आई होगी। And related to this, if you have any kind of message, question, comment, suggestion, so just feel free to message me. बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना, और आपने वीडियो यहाँ तक देखी है तो ये भी बताना कि आप कहाँ से हैं। बाकी ओके, बाय।